हेलो स्टूडेंट्स, मैथ के आज के लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम cubic root, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में घनमूल, निकालने की एक easy trick लेकर आए हैं, जिसमें आप बड़े ही कम टाइम में और कितनी भी बड़ी संख्या हो उसका cubic root बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हैं। तो इससे एक तो आपका टाइम कम लगेगा और आप जल्दी आंसर निकाल सकते हैं। तो welcome to the my channel. तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो short trick निकालने के लिए आपको वन से लेके टेन तक के क्यूब याद होने चाहिए। वन का क्यूब वन, टू का क्यूब एट, जैसे कि टू, टू जा फोर, टू जा एट, ऐसे ही थ्री की power three twenty seven, four को फोर की power three sixty four, five की power three one twenty five and so on. केवल वन टू टेन इतना आपको काम करना है, इससे ऊपर का याद करने की आपको कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, तो अब हम एक संख्या लेके चलते हैं और उसको सॉल्व करने के साथ साथ हम आपको स्टेप भी बताते हुए चलेंगे। तो ये है वो number nine four double one nine two, हमें इसका निकालना है cubic root. ठीक है, तो स्टेप नंबर वन होगा कि हम लास्ट की थ्री डिजिट को लेंगे, ये क्या है वन नाइन टू, और इसका देखेंगे यूनिट प्लेस पे कौन सा नंबर आ रहा है, टू। ठीक है, अब हम इस चार्ट में देखेंगे कि इनमें से किस मतलब किस नंबर के cubic root में यूनिट प्लेस पे टू आ रहा है। इस पे नहीं है, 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 इसमें है। तो ऐसा नंबर जिसमें यूनिट प्लेस पे टू आ रहा है वो नंबर ये है, और ये किसका cubic root है, किसका क्यूब है, एट का। तो हम यहां पे उतार लेंगे एट। ठीक है, अब इन तीन डिजिट को छोड़ दीजिए। अब हमारे पास क्या बचा, nine four one, nine four one. अब हम ये देखते हैं कि नाइन फोर वन की वैल्यू किन के बीच आ रही है। तो नाइन फोर वन तो इससे काफी बड़ा है, इससे भी बड़ा है। अब हम आते हैं यहाँ पे, तो नाइन फोर वन की जो वैल्यू होगी वो इन दोनों के बीच लाई करेगी।
तो इन दो, जिन दो संख्याओं के बीच में वो 941 लाई कर रही है, उसमें हम सबसे छोटे नंबर को लेंगे। तो 729 और 1000 में सबसे छोटा कौन सा है? 729 और 729 का क्यूब 729 क्यूब किसका है? 9 का। तो यहाँ उतार लेंगे 9 तो इस तरीके से nine four double one nine two का जो cubic root आएगा, वो क्या आएगा? 98 ठीक है? अब एक संख्या और लेते हैं। तो अगला नंबर है four three eight nine seven six का हमें क्या निकालना है? Cubic root. तो ये सिंबल है, नोटेशन है cubic root का। तो पहले हम शुरू की, लास्ट की तीन डिजिट देखते हैं, नाइन सेवन सिक्स। इसमें लास्ट नंबर पे क्या आ रहा है? सिक्स आ रहा है। तो फिर से चेक करते हैं कि सिक्स कहाँ कहाँ आ रहा है। इसमें आ रहा है। तो टू वन सिक्स किसका क्यूब है? सिक्स का। अब जो बची हुई डिजिट है उनको देखते हैं, फोर थ्री एट। तो फोर थ्री एट देखते हैं कि किन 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 दो नंबर्स के बीच लाई कर रहा है। फोर थ्री एट लाई कर रहा है थ्री फोर थ्री और फाइव वन टू के। तो इनमें छोटा नंबर कौन सा है? थ्री फोर थ्री और थ्री फोर थ्री किसका क्यूब है? सेवन का। तो three four three eight nine seven six ये किसका? तो इसका cubic root क्या निकला? सेवेंटी सिक्स। तो ये जो आज का मेथड था, ये केवल नेचुरल नंबर के लिए था, मतलब रियल नंबर के लिए नहीं था जिसमें आंसर पॉइंट में भी आ सकता है। ये वो हैं जो पूरे पूरे आ रहे हैं विदाउट डेसिमल। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा और ये ट्रिक भी आप बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। अगर कोई डाउट है अब भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका पूरा सॉल्यूशन आपको दिया जाएगा। और यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो आपको तुरंत मिल सके। तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं कोशिश करूंगा कि ऐसे नंबर्स का cubic root आपको सिखाया जाए जो पॉइंट में आते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में आपसे फिर मुलाकात होगी। Till then good bye.